बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर कौन-कौन सी घटनाएँ घटती हैं या उसके कौन-कौन से एग्जाम्पल्स हैं। जैसे रेगिस्तान की मरीचिका में होता क्या है, रेगिस्तान में जब आदमी चलता है तो पेड़ पौधों का उल्टा प्रतिबिंब बन जाता है और उल्टा प्रतिबिंब अक्सर पानी के अंदर बनता है, तो लगता है कि वहाँ पर पानी है और जाने पर वहाँ पानी होता नहीं है और भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। तो ये घटना जो होती है वह पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित होती है। तो क्या होता है, देखिए इसमें पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कुछ उदाहरण, some examples of total internal reflection. इसमें पहला है रेगिस्तान की मरीचिका। रेगिस्तान में होता क्या है, रेगिस्तान में गर्मी के दिनों में नीचे की वायु जो है जब रेत के संपर्क में आती है तो गर्म होने लगती है और गर्म होकर के, गर्म होकर के ऊपर की ओर उठने लगती है। यानी नीचे गर्म है तो विरल माध्यम और ऊपर ठंडा है तो सघन माध्यम। दो चीज़ें, विरल माध्यम और सघन माध्यम, ये आपको ध्यान देना है। जब रेत के संपर्क में है, रेत गर्म है, तो उस समय रेत के ऊपर ज्यों-ज्यों रेत से ऊपर जाएंगे तो गर्मी कम होती जाएगी और गर्मी कम होती जाएगी, घनत्व तो बढ़ता जाएगा और घनत्व तो बढ़ेगा तो माध्यम भी बढ़ेगा, यानी नीचे विरल माध्यम और क्रमशः उसके ऊपर वाली परत क्या होगी, सघन माध्यम। इस चीज़ को, इस कंसेप्ट को आपको ध्यान रखना है और इस कंसेप्ट को ध्यान रखना है कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कब फॉलो होता है, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से कहाँ जाती है, विरल माध्यम में। तो अगर कोई पेड़ है, कोई वस्तु है और टॉप से जब, उसके टॉप से जब रे चलेगी तो ऊपर सघन माध्यम है और नीचे विरल माध्यम है, तो उस विरल से जब सघन में आएगा तो एक समय ऐसा होता है वह चलने वाली जो किरण है अभिलंब से दूर हटती जाती है, हटती जाती है और हटते हटते यानी बढ़ते बढ़ते आपतन कोण बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ जाता है कि उसके क्रांति कोण से अधिक हो जाता है। तो जिस माध्यम से आती है उसी माध्यम में क्या होती है, ऐसे परावर्तित हो जाती है। और जब प्रेक्षक के आंख पे पड़ती है और रे तो नीचे की तरफ जाती है और उसका उल्टा प्रतिबिंब बन जाता है और लगता है कि वहाँ पानी है और पानी का भ्रम हो जाता है। इस चीज़ को हम आपको फिगर के द्वारा बता रहे हैं। और रेगिस्तान में अर्थ पर क्या होता है, रेत होता है। रेत गर्म होगी, ज्यों-ज्यों नीचे से ऊपर जाएगी ठंडी हवा मिलेगी, डेंसिटी अधिक होगा, घनत्व अधिक होगा, तो ऊपर होगा सघन माध्यम और क्रमशः नीचे होगा विरल माध्यम। ऊपर की तरफ होगा सघन और नीचे की तरफ होगा विरल, विरल माध्यम। अब एक रे लेते हैं यहाँ से, एक रे ऐसे चली यहाँ से और यहाँ पर हमने अभिलंब खींच दिया ऐसे, तो इस रे को जाना चाहिए सीधे, लेकिन सीधे नहीं जाएगी, अभिलंब से क्या होगी, थोड़ी सी दूर हट जाएगी, ऐसे हट गई, ऐसे। फिर इस बाउंड्री पे आएगी। अब ये सघन होगा, नीचे वाला विरल होगा, यहाँ पे हमने परपेंडिकुलर खींचा लंब। फिर इसको जाना चाहिए सीधे, सीधे नहीं जाएगी, अभिलंब से थोड़ी सी और क्या होगी, दूर हट जाएगी। फिर यहाँ पर हमने इस बाउंड्री पर एक परपेंडिकुलर खींचा ऐसे। फिर इस रे को जाना चाहिए सीधे, सीधे नहीं जाएगी, अभिलंब से थोड़ी सी क्या होगी, दूर हट जाएगी। अब देखिए यहाँ पर हमने फिर खींचा यहाँ पर परपेंडिकुलर एक। फिर इस रे को जाना चाहिए सीधे, सीधे नहीं जाएगी, अभिलंब से क्या होगी, थोड़ी सी दूर हट जाएगी। अब देखिए ये आपतन कोण, ये आपतन कोण है, धीरे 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 ये आपतन कोण बढ़ रहा है। और जब यहाँ पर एक परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे तो यह आपतन कोण जो है बढ़ते बढ़ते यह आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा हो गया, और क्रांतिक कोण से बड़ा होता है तो यह इसी माध्यम में क्या होती है, वापस लौट जाती है ऐसे, इसी माध्यम में ऐसे वापस लौट जाती है ऐसे, और लौट जाएगी इधर। तो यहाँ पर अगर आँख से व्यक्ति देखता है ऐसे यहाँ से, तो इसको प्रतिबिंब ऐसा दिखाई देता है, ऐसे। इसको बढ़ाएंगे पीछे तो ऐसा दिखाई देता है। इसको बोलते हैं रेगिस्तान की मरीचिका। ये रेगिस्तान में होता है। और जब उल्टा प्रतिबिंब बनता है तो पानी में हम देखते हैं अक्सर उल्टा प्रतिबिंब का बनना। पानी तो यहाँ पर लगता है कि पानी है, जल है, और जब व्यक्ति आता है यहाँ पर तो यहाँ पर प्रतिबिंब दिखता नहीं है, तो जल का भ्रम हो जाता है। इसका नाम रखा गया रेगिस्तान की मरीचिका। अगर आ जाए रेगिस्तान की मरीचिका किस घटना पर आधारित है, प्रकाश का अपवर्तन है कि प्रकाश का परावर्तन है कि प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, तो लिखेंगे रेगिस्तान की मरीचिका जो होती है यह प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना है। ये ध्यान देना है आपको। मरीचिका लूमिंग क्या होती है, देखिए ठंडे प्रदेशों में ये जो है जल जो होता है, स्टीमर जिसमें चलता चलती है, कभी-कभी जल बहुत ठंडा होकर के जम जाता है, और यहाँ पर कोई स्टीमर है या नाव है यहाँ पड़ी हुई है, तो नीचे का टेम्परेचर लो है, और ज्यों-ज्यों ऊपर जाएंगे टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज करेगा, यानी घनत्व तो घटता जाएगा, यानी नीचे का माध्यम जो होगा वो सघन माध्यम होगा। यहाँ पर नीचे का जो परत है वह सघन माध्यम है, सघन, और ऊपर ज्यों-ज्यों जाएंगे वो कौन सा माध्यम होगा, विरल माध्यम होगा। अगर यहाँ पर कोई क्या है, नाव है, नौका है, अगर ये नौका जो है यहाँ पर रखी हुई है, यहाँ से प्रकाश की रे अगर ऐसे चल रही है, देखिए प्रकाश की रे ऐसे चली ऐसे, तो यहाँ पर अगर हम परपेंडिकुलर खींच दें इस परत पे ऐसे परपेंडिकुलर, तो ये जो नीचे वाली परत होगी सघन होगी और ऊपर वाली विरल होगी। सघन से जब विरल में जाती है प्रकाश की रे तो अभिलंब से दूर हट जाती है, ऐसे हो गई। फिर यहाँ पर हमने क्या किया, एक परपेंडिकुलर ड्रा किया, फिर ये प्रकाश की रे होगी अभिलंब से और दूर हटेगी, जाना चाहिए ऐसे तो ऐसे हो जाएगी और अभिलंब से दूर हट जाएगी, ऐसे हो गई। फिर यहाँ पर हमने एक परपेंडिकुलर खींचा तो जाना चाहिए इसको ऐसे, लेकिन यह अभिलंब से क्या होगी, और दूर हट जाएगी, ऐसे हट जाएगी, ऐसे हट गई। अब यहाँ पर जब आएगा, यहाँ पर परपेंडिकुलर खींचेंगे तो पता लगा कि यह देखिए इसमें यह आपतन कोण धीरे धीरे आपतन कोण का मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अब बढ़ते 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 ऐसा हुआ, यहाँ पर आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा हो जाता है, तो फिर ये ऐसे पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो जाता है यहाँ से ऐसे। और जब पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो गया ऐसे, तो यहाँ पर अगर कोई देखने वाला है, कोई व्यक्ति यहाँ पर है, देख रहा है, तो प्रकाश की रे इसकी आंख पे पड़ेगी। अब आंख पे जब पड़ेगी तो जितना नीचे है, अब प्रकाश की रे जब वहाँ पड़ेगी ऐसे, तो इसको क्या करेंगे, ऐसे पीछे की तरफ बढ़ाएंगे, ऐसे पीछे की तरफ धीरे धीरे। अब कहीं जा कर के इसका प्रतिबिंब उल्टा यहाँ बनेगा, ऐसे। ऐसे उल्टा प्रतिबिंब बनता है। और यहाँ का प्रतिबिंब हमें स्टीमर का यहाँ जो है हमें उल्टा यहाँ दिखाई देता है। इसको बोलते हैं ठंडे प्रदेशों की मरीचिका, या इसको बोलते हैं लूमिंग। तो आज आज ठंडे प्रदेशों की मरीचिका या अक्सर देता है लूमिंग किस घटना पे आधारित है, मिराज किस घटना पे आधारित है। तो लूमिंग और मिराज दोनों किस पे आधारित हैं, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पे आधारित है। उसमें देखिए प्रकाश का परावर्तन देता है, प्रकाश का अपवर्तन देता है, प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन देता है, प्रकाश का प्रकीर्णन भी दे देता है। बहुत सी चीज़ें आप कंफ्यूज कर जाते हैं। तो याद रखिए इसको हमेशा, ये घटना जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित है। बहुत अधिक चमकता है, इसका क्या कारण है? हीरे का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित है। होता क्या है, हीरे की कटिंग तराश ऐसे की जाती है, ऐसे मान लीजिए हम कर दे रहे हैं ऐसे हेक्सागोनल, ऐसे कर दिया हमने।
और हीरे का जो अपवर्तनांक होता है सबसे हाई होता है, लगभग 2.418, इसको लिखते हैं 2.42, 2.42, बहुत सबसे हाईएस्ट इसका अपवर्तनांक होता है। प्रकाश की रे इसके अंदर घुस जाती है और घुसने के बाद से हर जगह से नहीं निकल पाती है, इसकी तराश ऐसे की जाती है कि कहीं कहीं से निकल पाती है। और जब वहाँ से निकलती है प्रकाश ज़्यादा मात्रा में हमारी आँख पे पड़ता है, और चमकना किसे कहते हैं, हमारी आँख पर ज़्यादा लाइट आए, प्रकाश आए, वही क्या है, चमकना है। तो देखिए अगर प्रकाश की रे अगर यहाँ से आई, एग्जाम्पल देखते हैं इसे, ये हमारा क्या है, ये परपेंडिकुलर है, और बाहर जो है क्या है, रेरर मीडियम है। ऐसे प्रकाश की रे आई तो प्रकाश की रे को जाना चाहिए इसके अंदर, सीधे सीधे नहीं जाएगी, अभिलंब की ओर क्या होगी, झुक जाएगी, ऐसे हो गई, ऐसे आई। अगर यहाँ पर हम परपेंडिकुलर खींच दें ऐसे तो यह बाहर की ओर नहीं निकल पाती है, यह कोण क्रांतिक कोण से क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है, जिससे ये रे ऐसे इसी मीडियम में क्या होती है, ऐसे रिटर्न हो जाती है, ऐसे ऐसे यहाँ पे आ गई, ऐसे देखिए पुनः यहाँ पे आ गई। अब जब यहाँ पे आती है, यहाँ पर परपेंडिकुलर खींच दें तो पता लगा कि यहाँ से फिर रिटर्न हो गई ऐसे, और यहाँ पे आ गई, ऐसे यहाँ पे आ गई, रिटर्न होकर के यहाँ पे आ गई। अब प्रकाश की रे यहाँ पर परपेंडिकुलर खींच दें तो हो सकता है यहाँ से निकल जाए, अभिलंब से क्या होगी, दूर हट जाएगी, और बहुत सी रे आएगी और यहाँ से जब ज़्यादा रे में मात्रा में निकलेगी तो प-, अब प्रकाश की रे मान लीजिए एक यहाँ से आई, यहाँ पर हमने खींचा परपेंडिकुलर, अभिलंब की ओर झुक गई, फिर यहाँ पर, पर ये जो है रे आकर के यहाँ पे टकराई, और फिर यहाँ से यहाँ गई और यहाँ से बाहर निकल गई। अब ये दो रे अलग-अलग डायरेक्शन से आई है, ये नंबर एक है, नंबर दो है, यहाँ भी नंबर एक है, नंबर दो है, एक रे और दो रे, देखिए दो अलग-अलग फलकों से घुसी हैं, घुसने को तो घुस गई। अब अंदर दो बार पूर्ण आंतरिक, दो बार, तीन बार, चार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन जब होता है तो उस रे की ऊर्जा में क्षय नहीं होता है। एक जगह से जहां से इसकी तराश ऐसे की जाती है, एक जगह से जैसे यहां से निकलना है तो दस किरणें निकली, एक यहां से घुसी, एक यहां से घुसी, एक यहां से घुसी, एक यहां से, और सभी किरणें जब यहां से निकली और हमारी आंख पर जब पड़ती हैं तो आंख हमारी चकाचौंध हो जाती है और कहते हैं कि चमक रहा है। इसीलिए हीरा क्या होता है, चमकता है। हीरे का चमकना किस घटना पे आधारित है, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की घटना पर आधारित है। जल में परखनली का चमकीला दिखाई देना। एक हमारे पास ऐसे बीकर है और इसमें ऐसे जल भरा हुआ है।
ऐसे जल भरा हुआ है और इसमें एक हमने टेस्ट ट्यूब लिया और टेस्ट ट्यूब को धीरे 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 ऐसे रखेंगे पहले, और धीरे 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 जब तिरछा करेंगे तो एक कंडीशन ऐसी आती है कि ऊपर से देखने से ये चमकने लगता है। तो क्यों चमकता है यह देखना है। ऐसे हमने टेस्ट ट्यूब को क्या किया, ऐसे थोड़ा सा तिरछा कर दिया हमने, ऐसे इस तरह से ये टेस्ट ट्यूब है और इसके अंदर जो है एयर है, एयर जल नहीं है। नीचे से अगर यहाँ से देखा जाए, अगर इसमें यहाँ तक मान लीजिए जल भर देंगे कि थोड़ा सा क्या रहे इसमें वेटेड रहे ऐसे, तो ये जल वाले पार्ट से प्रकाश की रे जब घुसेगी ऐसे एयर से, तो ऐसे सीधे निकल जाएगी, ये ऐसे सीधे निकल जाएगी, ऐसे आएगी और सीधे निकल जाएगी। लेकिन ये एयर वाले पार्ट में यह क्या है, ये जल है और इसके अंदर क्या है, वायु है। अब प्रकाश की रे क्या होगी, इसके अंदर जब आई यहाँ पर ऐसे बाहर से आई ऐसे ऐसे आई, तो यहाँ पर देखिए यह सघन माध्यम है, अन, अब एयर है तो क्या होगा, विरल माध्यम। अगर यहाँ पर परपेंडिकुलर एक ड्रा किया जाए, इस पर टेस्ट ट्यूब के ऊपर ऐसे परपेंडिकुलर ड्रा किया जाए ऐसे, तो ये जो आपतन कोण बन रहा है ये क्रांति कोण से बड़ा होता है और रे क्या होती है ऐसे यहाँ से पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ऊपर चली जाती है ऐसे। वैसे ही एक रे और आई ऐसे और ये भी यहाँ से परावर्तित हो गई। और जब यह प्रेक्षक के आंख में पहुंचती है ये रे ज़्यादा मात्रा में, अब यहाँ से बहुत सी रे निकल गई ना, अब प्रेक्षक के जब आंख में पहुंचती है तो वह चमकीला, यहाँ पर चमकीला दिखाई देता है। इसीलिए यह किस घटना पर आधारित है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित है। देखिए अगर ये परपेंडिकुलर है तो ये आपतन कोण क्रांतिक कोण से, ये नहीं कि टेस्ट ट्यूब को धीरे धीरे तिरछा करते हैं, एक समय ऐसा आता है तभी चमकता है। और वो समय कौन सा होता है, जब आपतन कोण क्रांति कोण से क्या हो जाता है, बड़ा हो जाता है। और जब आपतन कोण क्रांति कोण से बड़ा हो जाता है तो प्रकाश उसी माध्यम में क्या होती है, रिटर्न हो जाती है। और इस घटना को बोलते हैं पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो ये भी घटना जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित है। बड़ी दरार का चमकना, जो कांच होता है अगर कांच बीच में से क्रैक कर जाए तो उस पर प्रकाश जब डाला जाता है तो वो चमकता है। तो होता क्या है कि अगर ये ऐसे दरार पड़ी हुई है, दरार जब पड़ता है तो बीच में क्या आ जाता है, एयर आ जाता है, हवा आ जाता है। जब कांच में दरार पड़ती है, चटकता है कांच, तो जब टूटता है तो बीच में क्या आ जाती है, एयर। तो कांच कौन सा माध्यम है, सघन माध्यम है, और एयर कौन सा माध्यम है, विरल माध्यम है। जब प्रकाश की रे इस दरार पर पड़ती है तो आपतन कोण क्रांतिक कोण से जब बड़ा हो जाता है तो प्रकाश की रे जो होती है, इसे प्रकाश की रे इस एयर वाले जगह में नहीं जा पाती है, नहीं जाती है। कब? जब आपतन कोण का मान क्रांति कोण से बड़ा हो जाता है तो ये प्रकाश की रे जो आती है वो सीधे उसी माध्यम में क्या होती है, रिटर्न हो जाती है। और जब रिटर्न होकर के प्रेक्षक के आंख पे एक घटना कब होगी, जब एक सघन माध्यम हो और एक विरल माध्यम हो, प्रकाश जो है सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना चाहिए। टूटने पर कांच जब टूट गया तो उसके अंदर एयर आ गया, और जब एयर आ गया उसके अंदर तो प्रकाश जब कांच से एयर में जाना चाहेगी तो जिस कंडीशन में क्रांतिक कोण बड़ा हो जाएगा, आपतन कोण से क्रांतिक कोण बड़ा हो जाएगा, तो ये ध्यान रखना है यही चीज़ कि जब वो कंडीशन आएगी तो कांच से होकर के वो रे गैप में नहीं घुसेगी, गैप का मतलब एयर में नहीं घुसेगी और वहीं से रिटर्न हो जाएगी। और रिटर्न होकर के हमारी आंख पर जब आती है तो यानी प्रेक्षक की आंख पे आती है तो चमकदार दिखाई देता है। और चमकदार दिखाई देने का मतलब कुछ नहीं है, प्रकाश का अधिक मात्रा में आना, ज़्यादा मात्रा में प्रकाश आता है, इसीलिए क्या होता है, वो चमकता है। कांच में बुलबुले का चमकना, इसमें क्या होता है, अगर जल के अंदर ऐसे, ये हमारे पास जल है और यहाँ पर एयर बबल है, एयर बबल, बुलबुला का मतलब क्या होता है, अंदर एयर होनी चाहिए, एयर बबल है। और प्रकाश की रे ऐसे, ये हमारा परपेंडिकुलर है और प्रकाश की रे ऐसे मान लीजिए आ रही है, तो प्रकाश की रे आ रही है कहाँ से, तो एयर से आ रही है जल के अंदर, तो सीधे नहीं जा कर के अभिलंब से थोड़ी सी क्या होगी, झुक जाएगी, ऐसे आ गई, ऐसे। तो ये देखिए यहाँ पर ऊपर ये क्या है, ये जल है, और इसके अंदर एयर के अंदर, बबल के अंदर क्या है, एयर है। यहाँ पर अगर एक परपेंडिकुलर ड्रा किया जाए ऐसे ऐसे, तो ये प्रकाश की जो रे होती है, यह, यह जो आपतन कोण बन रहा है, यह आपतन कोण क्रांति कोण से बड़ा हो जाता है, एयर के लिए और जल के लिए क्रांति कोण से बड़ा हो जाता है, तो प्रकाश इस एयर के अंदर नहीं आती है, पुनः इस माध्यम में ऐसे वापस लौट जाती है।
पुनः यह अपने जिस माध्यम से प्रकाश की रे आ रही है उसी माध्यम में वापस लौट जाती है, और जब इस माध्यम में वापस लौटती है तो यहाँ पर आए तो यहाँ पर भी एक परपेंडिकुलर ड्रा करना पड़ेगा और प्रकाश की रे को जाना चाहिए सीधे, लेकिन अभिलंब से क्या होती है, दूर हट जाती है। अब प्रेक्षक के जब आँख में पड़ता है ये लाइट, ये लाइट तो प्रेक्षक की आँख में जब पड़ता है तो उसको चमकदार दिखाई देता है। इसीलिए कांच के अंदर हो एयर बबल, चाहे जल के अंदर हो एयर बबल, वह हमेशा चमकता हुआ दिखाई देता है। और यह किस घटना पर आधारित है? देखिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन यहाँ हो रहा है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना पर आधारित है। ये जो आपतन कोण जो होता है वायु और जल के लिए क्रांतिक कोण से बड़ा हो जाता है, और जब बड़ा होता है तो प्रकाश की किरण जल से जल में ही चली जाती है, इस एयर में घुस ही नहीं पाती है। और यहाँ जब बाहर निकलती है तो यहाँ पर प्रेक्षक जब देखता है तो उसकी आंख पर ज़्यादा मात्रा में प्रकाश आता है तो उसको जो है चमकता हुआ दिखाई देता है। अब एक आर्टिकल और है इसका, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ऑप्टिकल फाइबर क्या होता है, प्रकाश तंतु क्या होता है, इसको हम लोग अगले वीडियो में देखते हैं।